हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सारे? ठीक ठाक? उम्मीद करने ठीक हो सन। अच्छा जी, आज नी वीडियो है यूके वीज़ा ने हवाले नाल। जितने भी लोग देख रहे हैं वीडियो पूरी देख सो, स्किप ना कर सो, क्योंकि वीडियो साने कमे नहीं है। वीज़े ने बारे विच काफ़ी लोग वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं, अमेरिका का, कनाडा का, ऑस्ट्रेलिया का। तो कुछ लोगों का वीज़ा जो है लग जाता है, कुछ लोगों का नहीं लगता, तो वो क्या रीज़न है? और उसके अलावा अगर जो लोग ख़ुद अप्लाई कर सकते हैं वो तो बहुत अच्छी न्यूज़ बात है, अच्छी ख़बर है उसके बारे में। तो जो लोग नहीं कर सकते, मतलब कि नहीं जान जानते इतना कुछ वीज़ा अप्लाई करने के बारे में, तो वो लोग क्या कहते हैं जी हमारे पास पैसा है तो पैसा ले लो और हमें जो है वीज़ा लगवा दो। तो आज मैं आपके लिए न्यूज़ लेके आया हूँ जहाँ जिस वीज़ा पे आप फैमिली भी लेके यूरोप मुल्क में मूव ऑन हो सकते हैं। तो उसमें सारी डिटेल जो है वो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। जितने भी बहन भाई ये वीडियो देख रहे हैं तो आप सबसे गुजारिश ये है कि आपने वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी। स्किप करोगे तो आपको वीडियो की समझ नहीं आएगी। तो वीडियो शुरू करते हैं। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं, गुजारिश है कि आप चैनल सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करेंगे उससे मुझे भी मोटिवेशन मिलती है और आपको हर न्यू वीडियो आने वाली जो है आपको सबसे पहले मिलेगी और आप वो जो न्यूज़ होगी वो आप देख सकेंगे। तो चलो वीडियो की तरफ अभी वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि वो कौन सा तरीका है जिससे आप अपनी पूरी फैमिली यूरोप मुल्क में लेके मूव हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा जितने भी बहन भाई हैं कि मैं कंसल्टेंट नहीं हूँ, ये बात आपने याद रखनी है। मैं सिर्फ आपको गाइड करने आता हूँ वीडियो पे ताकि आपको पता चले, आप धोखेबाजी से, फ्रॉड से बच सकें। मेरा काम है यहाँ तक आपको कंफर्म करना, वीज़े के हवाले से अपडेट जो भी आती है तो वही मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो भी न्यूज़ होती है ये यूके की वेबसाइट पे आती है और वहाँ से मैं आपको बताता हूँ। मैं आगे पीछे से जो न्यूज़ होती हैं वो नहीं शेयर करता, उससे लोगों का नुकसान होता है, पैसे भी ज़ाया होते हैं और काम भी नहीं होता। तो मैं वो बताता हूँ इंशाअल्लाह, जिससे आपका वीज़ा जो है कन्फर्मली होगा और काफ़ी बहन भाइयों का वीज़ा हुआ भी है, ये जेन्युइन बात है। मेरे यूट्यूब के ऊपर काफ़ी लोग हैं जो कमेंट वगैरह भी करते हैं, कुछ ऐसे ही कर देते हैं कमेंट वगैरह, उनका भी थैंक्स है, और जो देख रहे हैं उनका भी थैंक्स है। जो भी मेरे यूट्यूब पे आए हैं, thanks to everyone and welcome to my channel. तो गुजारिश करता हूँ कि ये जो वीज़ा है इसके हवाले से मैं आपसे बात कर रहा था। तो ये वीज़ा यूरोप की यूके की कंट्री है, इंग्लैंड जिसे कहा जाता है, बरतानिया भी कहा जाता है और भी बहुत सारे लफ्ज़ों में इसको गिना जाता है। लेकिन यहाँ पे ज़्यादा जो लोग अभी इसको नाम है जो ले रहे हैं, यूके ले रहे हैं, जैसा कि आपको पता है यूके ने बहुत ज़्यादा वीज़े दिए हैं लोगों को, बहुत लाखों की तादाद में यूके में लोग इस साल में आए हैं। दिसंबर 2023 है ये, लास्ट दो दिन रह गए हैं, एक दो दिन, तो इसके बाद न्यू साल जो है वो शुरू हो जाएगा। एक तो सबको साल की मुबारक हो कि अल्लाह ताला आपके सारी प्रॉब्लम जो है वो अच्छी हो, उसके अलावा जो मतलब आपकी प्रॉब्लम है वो ना हो, आपको खुशियों खुशियाँ जो होती हैं वो नसीब हों। तो ये जो यूके का वीज़ा है, फैमिली वीज़ा, इसमें आपने क्या करना है और कैसे फैमिली मूव करनी है, इसके हवाले से मैं आपको ख़बर देने जा रहा हूँ। तो यूनाइटेड किंगडम का जो वीज़ा है यूके का, इसमें बहुत सारे लोगों का ख्वाब है कि हम जो है यूके में जाएं काम करने के लिए। सबका ये ख्वाब होता है काम करने का और अपने जो बैक होम कंट्री है उनको हेल्प करने का, पैसे वगैरह। तो ये जो स्किल वर्क वीज़ा है, इस पे आप लोग क्यों नहीं अप्लाई करते हैं? ये वीज़ा आप लोग क्यों नहीं वीज़ा ले रहे ये? तो मैं आपसे यही गुजारिश करता हूँ कि जितने भी बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, आप ज़रूर ट्राई करो स्किल वर्क वीज़ा जो है ये आप अप्लाई करो। इसको फैमिली का भी कहा जाता है, फैमिली भी आप साथ लेके आ सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा रिजेक्ट हो जाएगा, इसमें आप नुकसान, आपको नुकसान नहीं होगा, आप दोबारा से अप्लाई कर सकें। और ये भी मैं आपको मेन पॉइंट बता दूं कि ये जो स्किल वर्क वीज़ा है ये भी बहुत कम चांस होते हैं रिफ्यूज़ होने में। अगर आपने जो इनकी रिक्वायरमेंट है वो जेन्युइन लगाई हुई है तो उसमें आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं होगा, आपको हंड्रेड परसेंट जो है वीज़ा मिलेगा। तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि जैसा कि एजेंट लोग हैं, हज़रात जो भी भाई हैं, वो वीज़ा आपको दे रहे हैं, स्किल वर्क वीज़ा पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, कोई भी कंट्रीज़ हैं एशियन कंट्री, तो उनके हवाले से मैं आपको न्यूज़ दे रहा हूँ कि वो अगर आपको वीज़ा दे रहे हैं तो वो आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं। तो स्पॉन्सर और एक और भी ऑप्शन है इसमें, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं स्पॉन्सर के बारे में बताता हूँ कि वो लोग आपको वीज़ा देते हैं स्पॉन्सर कि हाँ भाई सैलरी का तो हम नहीं बताएंगे आपको, आपको ये वीज़ा आप यूके में चले जाओ, तो काम वगैरह तो वो शो होगा, लेकिन बात ये होगी कि आपने यूके में आ जाना है और आपको काम वो नहीं मिलेगा और आप जो है यूके की गवर्नमेंट की नज़रों में गैर कानूनी हो जाओगे। इसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आप जो फैमिली साथ लाएंगे, बीवी बच्चे लाएंगे, तो उस उनको भी साथ आप खज्जल ख्वार करेंगे, तो ये सारी प्रॉब्लम जो है ये बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। तो आपने कोशिश ये करनी है कि स्पॉन्सर अगर लेना है तो हंड्रेड परसेंट मेक श्योर ये करना है कि वो जेन्युइन हो, आपको काम वगैरह जो है वो मिलेगा, तब जाके आपने स्पॉन्सर लेना है।
तो मैं इसमें आपको एक और भी बात बता देता हूँ, समझने वाली पॉइंट्स हैं आपके लिए। जो स्पॉन्सर वीज़ा है आप ले रहे हैं, तो अगर स्पॉन्सर आप ले रहे हैं, आपको एजेंट वगैरह कह रहे हैं कि काम आपने जो है वहाँ पे इस कंपनी में करना है, तो पे वगैरह आपको नहीं वो बताएंगे। ये जो है कंपनी यहाँ की यूके की गवर्नमेंट के आंखों में होगा कि ये बंदा दो नंबर है, अनलीगल है, सारी चीज़ें ये होगी इस तरह। और अगर आप उसको बताते हैं ये मेरी वीडियो देख के कि कोई आपका एजेंट है, तो आप उससे बात करते हैं तो वो आपको ये बोलेगा उनके पास भी ऑप्शन है, तो वो अपनी जगह पे राइट होगा इस पॉइंट पे जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि आप फैमिली है आपकी, आपकी वाइफ है, तो आप अपनी वाइफ के नाम पे भी वीज़ा ले सकते हैं डिपेंडेंट। तो वो ये कहेगा कि जी ये तो घर में रहेगी, तो यूके की गवर्नमेंट जो है वो ये नहीं चेक कर सकती कि ये इसकी बंदे की वाइफ जो है वो ये काम कर रही है या नहीं कर रही, टैक्स वगैरह पे कर रहे हैं या नहीं कर रहे। तो वो ऐसा हो सकता है, वो जेन्युइन है। आप इस तरह भी कर सकते हैं, अपनी वाइफ के नाम पे डिपेंडेंट वीज़ा लेके और ख़ुद भी साथ आ सकते हैं। तो ये चीज़ जो है ये बहुत ज़्यादा आपके लिए ज़रूरी है। अगर मर्द हज़रात हैं तो वो उनको तो चाहिए कि स्पॉन्सर जो है वो जेन्युइन हो। अगर वो फैमिली के साथ आ रहे हैं, फैमिली वाले जो लोग आ रहे हैं डिपेंडेंट, तो उनको ये तरीका जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। जो लोग अपनी वाइफ का डिपेंडेंट वीज़ा निकलवाएंगे वाइफ के नाम पे, तो वो ये होगा कि वो घर में होंगी तो उनके नाम पे वीज़ा होगा, तो उसमें ये है कि गवर्नमेंट जो है आपको कुछ भी नहीं कह सकती और ना ही वो वगैरह चेक कर सकते हैं कुछ भी। तो इसमें दूसरा ये है जो पेपर वर्क होता है इसमें, तो दूसरा ऑप्शन ये होता है कि आप यूके में आ रहे हैं तो आपका जो वीज़ा है डिपेंडेंट, ठीक है, स्किल वर्क वीज़ा जो है वो, उसमें अगर बहुत ज़्यादा अच्छे भी एजेंट हैं, solicitor जो कहते हैं कंसल्टेंट, तो वीज़ा आपने लेना है, जेन्युइन वीज़ा भी वो आपको देंगे। लेकिन ये होगा कि अगर आप दो बंदे हैं तो फ़ीस आपकी ज़्यादा होगी, तो ज़ाहिर सी बात है आपने अपनी पॉकेट चेक करनी है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वो आप वीज़ा ले लेंगे। तो उसमें ये होगा कि वो आपको हंड्रेड परसेंट जॉब भी शो करेंगे कि आपने ये जॉब जाके करनी है। तो एट हंड्रेड से लेके वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक आप वीकली पाउंड जो है वो कमा सकेंगे। मतलब एक हज़ार पाउंड से पंद्रह सौ पाउंड तक वीक का आप कमा सकते हैं इस वीज़ा पे। तो इसमें ये होगा कि वो स्किल के हवाले से आपको जो है ना वीज़ा देंगे, डिपेंडेंट वीज़ा जो होता है स्किल वर्क का, तो उसमें वो आपको बताएंगे अगर इलेक्ट्रिशियन है तो इलेक्ट्रिशियन के हवाले से वो आपको बताया वीज़ा देंगे। अगर कोई और किसी कंपनी के तरफ से है तो वो भी आपको बताएंगे कि ये वीज़ा जो है हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है, तो उसकी जो फ़ीस वगैरह होंगी वो थोड़ी ज़्यादा होंगी।
तो उसके बाद ये होगा कि आपने वो वीज़ा लेना है तो आपने यहाँ पे आना है तो आपने उसी कंपनी में काम करना है। आप बाहर किसी कंपनी में काम नहीं कर सकते। जो आपका डिपेंडेंट साथ होगा जिसके नाम पे वीज़ा उसने काम करना है, और दूसरा जो उसका पार्टनर होगा वो घर में रहे या कोई लोकल काम करे तो उसमें भी दिक्कत नहीं है, परेशानी नहीं है, लेकिन वो करना नहीं चाहिए। अच्छा जी, ये भी आपने नोट करना है पॉइंट, जब आप वीज़ा लेते हो स्किल Work visa तो ये कितने साल का होता है। बहुत से लोग जो फ्रॉड करते हैं ना, वो मैं आपको बताता हूँ पहले, वो एक साल का होता है, दो साल का होता है, चार का होता है, तीन का होता है, तो इस तरह जो है ना आपको वीज़ा देते हैं। तो जो लोग जेन्युइन वीज़ा देंगे आपको एजेंट वगैरह, तो वो एक साल का होगा, तीन का होगा और पाँच का होगा। जो यूके का गवर्नमेंट ने ऐलान किया हुआ है वो इन तीन आ, मतलब जो डिजिट्स हैं इन सालों का वीज़ा आपको मिल सकेगा। मतलब कि एक साल का होगा, अगर ज़्यादा है तो तीन साल का होगा या पाँच साल का होगा, दो या चार साल का नहीं होगा। अगर दो या चार साल का हुआ आपका Work permit जो वीज़ा है स्किल वर्क, तो वो जेन्युइन नहीं हो सकता, उसके 99% चांसेस होते हैं वो वीज़ा फेक है। तो बेसिकली जो है ये पाँच साल का होता है वीज़ा, तो आपने पाँच साल का इसमें वीज़ा किया है तो आपको पाँच साल का वीज़ा मिलेगा। लेकिन उसके बाद ये होगा कि आपके जब पाँच साल पूरे होते हैं तो आपने इसमें पासपोर्ट जो है यूके का वो भी एलिजिबल हो जाते हो, आप वो भी अप्लाई कर सकते हो। तो इसमें एक साल वो टाइम दिया जाता है कि एक साल में वो आपका डाटा चेक करते हैं, आपकी हिस्ट्री चेक करते हैं, सारी जो भी आप यहाँ पे आए हैं, कब आए हैं, क्या किया है, काम वगैरह, पे स्लिप वगैरह, बैंक स्टेटमेंट वगैरह और बैंक अकाउंट ट्रांजैक्शन, ये सारी चीज़ें जो हैं चेक होती हैं। ये आपने याद रखना है जो भी स्किल Work visa पे लोग आ रहे हैं बहन भाई, उन सब के लिए कि आप पाँच साल तक, अगर आपका वीज़ा पाँच साल का है तो पाँच साल आपने काम करना है, उसके बाद आप एलिजिबल हो जाओगे पासपोर्ट यूके का अप्लाई करने में। तो आपने कौन कौन सी जो रिक्वायरमेंट्स होंगी वो भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन अभी मैं आपको ये इन्फॉर्म कर रहा हूँ कंफर्म्ड कि ये इस तरह के रूल्स इसमें वर्क जो वीज़ा इसमें है। अच्छा जी, स्किल वर्क का मैं एक और भी आपको मेन पॉइंट बता देता हूँ अभी। तो आपने जब वीज़ा अप्लाई करना है तो आपने फ़ीस जो पे करनी है, आई एच एस जो होता है यहाँ पे, ये एक मेन एप्लीकेशन है। इसका ये होता है कि ये बेसिकली ज़्यादा जो है अभी वीज़े एक साल के दे रहे हैं। तो जैसा कि आपको पता है एन एच एस और आई एच एस की फ़ीस जो है ये भी अभी इंक्रीज़ हो रही हैं। मज़ीद दो हज़ार छब्बीस ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ये इंक्रीज़ होंगी इनकी फ़ीस जो है।
तो इनका ये सिस्टम है कि आपने एक साल का जो वीज़ा लिया है, स्पॉन्सरशिप तो आपको मिल गई है, ठीक है। तो जब आप आई एच एस की फ़ीस पे कर रहे हैं तो वो एक साल की आपको ऑप्शन पाँच साल का देंगे, लेकिन ये है कि आप पाँच साल की अगर अफोर्ड नहीं कर सकते तो आप एक साल की भी करवा सकते हैं। एक साल के बाद आप एक्सटेंशन होगी आपकी, आपका जो वीज़ा होगा, तो उसके बाद फिर आप एक साल के इसी तरह दो तीन चार पाँच जो है इस तरह आपके पाँच साल कंप्लीट हो सकते हैं। <clears throat> ये होगा कि आपने हर साल आई एच एस की फ़ीस जो है वो पे करनी पर होगी और वो अगर इंक्रीज़ होती है तो आपने वो फिर भी <clears throat> उतनी पे करनी है जितनी वो इंक्रीज़ होगी साल के एंड में। तो ये चीज़ें जो हैं ये बहुत ज़्यादा आपके लिए पॉइंट्स नोट करने हैं ताकि ये आपको फ्यूचर में काम आएंगे। क्योंकि जो कंपनियां होती हैं <clears throat> यूके में आपको जो स्पॉन्सर करते हैं तो ये वीज़ा जो आपको देते हैं तो <clears throat> इसमें ये भी बात आपने पॉइंट नोट करना है। ऐसा होता है कि अगर आप कारपेंटर हो तो यूके में आके आप काम कर रहे हो, तो अगर आपने काम सही नहीं कर रहे, अच्छा नहीं कर रहे, तो वो कंपनी का राइट बनता है आपको वो वापस जाने का भी कह सकते हैं कि भाईजान आप अपने बैक होम चले जाएं। तो आपको जाना पड़ता है फिर, क्योंकि आपने उस कंपनी का वीज़ा लिया होता है और वो कंपनी राइट इसलिए होती है कि उन्होंने स्पॉन्सरशिप की जो फ़ीस होती है वो पे की होती है। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर आप इलेक्ट्रिशियन हैं या कोई भी काम है कंपनी में, फैक्ट्री में या कोई भी इस तरह का आपका स्पॉन्सर जो वीज़ा होता है तो उसमें ये भी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, क्योंकि आपने यहाँ पे आके काम करना है। तो अगर आपने यहाँ पे आके काम सही से नहीं किया तो आप का जो है वो आपको वापस बैक होम कंट्री में भेज सकते हैं। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं आप सब बहन भाइयों के लिए जो भी स्किल वर्क वीज़ा पे आ रहे हैं, स्पॉन्सर ले रहे हैं। और उसके बाद सारी जो डिटेल्स मैंने आपको बताई है ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अभी मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि ये इसकी प्राइस क्या है, एक साल की, दो साल की और तीन साल की। तो ये आपने जब वीज़ा लेना है तो आपको पता होगा। तो इसके लिए जो बेसिक प्राइस है वो फोर्टीन थाउजेंड पाउंड से स्टार्ट होती है, ठीक है, दो साल की है। तो अगर आपने एक साल की लेनी है तो वो बेसिकली उसकी प्राइस जो है वो डाउन हो जाएगी। अगर तीन साल की लेनी है तो वो फोर्टीन थाउजेंड से ऊपर भी चली जाएगी। ये मिनिमम जो है वो फोर्टी थाउजेंड, चौदह हज़ार जो है पाउंड उससे स्टार्ट होती है स्किल वर्क वीज़ा जिसको आ, कह रहे हैं। उसके हवाले से मैंने आज आपको जो है ये न्यूज़ बताई है। तो इसमें बहुत ज़्यादा पॉइंट्स हैं जो आपके लिए आपको समझने पड़ेंगे। तो इसमें आपने करना क्या है, ये इतनी फ़ीस है जो एक बंदे की है, वो दो साल अगर उसका लिया है उसने दो साल का फोर्टीन थाउजेंड पे किया है तो उसमें वो आपको टिकट भी देंगे, उसके बाद अकोमोडेशन लेटर भी देंगे, उसके बाद उनका जो भी ख़र्चा है, मतलब टिकट के अलावा आपका अकोमोडेशन लेटर जो आप यहाँ पे आके कहाँ रहना चाहते हैं कौन सा मतलब एरिया है आपके पास, तो वो सारी चीज़ें जो है वो आपने बतानी है उस टाइम जब आप ये वीज़ा ले रहे होते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, पॉइंट्स होते हैं। जब आप यूके में आएंगे, आपको स्पॉन्सर वीज़ा लेना है, तो ये सारी चीज़ें आपको तब जाके बात करनी पड़ेगी और तब जाके आपने ये चीज़ें रिक्वायरमेंट्स जो होती हैं ये पूरी करनी है। तो इसमें ये होगा कि एक साल के बाद आप जो है अपनी फैमिली वो भी बुला सकेंगे यूके में। तो दूसरा पॉइंट मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया है कि आप अगर ख़ुद कर सकते हैं तो आपकी ज़िंदगी जो है वो संवर सकती है, आपका एक पैसा भी नहीं लग सकता। आपने करना ये होता है कि आपने जाना है गूगल पे और वहाँ पे सर्च करना है यूके की वेबसाइट का। तो मैं कोशिश करूँगा कि इस वेबसाइट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिखा दूँगा, आपने डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करना है, वो भी आपको मिल जाएगा। तो आपने यूके की वेबसाइट जो है यूके उस पे गूगल पे जाके चेक करना है, ओपन करनी है। तो उस पर अगर जाएंगे आप तो आपको बहुत सारी वेबसाइट जो है वो मिल जाएंगी। आपने वहाँ से करना ये है कि अपनी स्पॉन्सरशिप जॉब जो है वो ढूंढनी है। तो अगर तो आप ढूंढ सकते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, खुशी की बात है कि आपके पैसे नहीं लगेंगे और आप इन एजेंट वगैरह से बच जाएंगे। तो अगर आप नहीं ढूंढ सकते, पढ़े लिखे नहीं हैं, तो पैसा है आपके पास, तो फिर यही बात है कि आपने एजेंट लेना है, जो बंदा सही हो आपकी नज़रों में, तो वो आप उसको पैसे देंगे और वो आपको ये वीज़ा दे देगा। एजेंटों के पास ऐसे वीज़े बहुत ज़्यादा होते हैं, तो वो ये होगा कि आपने फ़ीस जो है वो एक्स्ट्रा पे करनी होती है, तो आपको वीज़ा मिल जाता है। तो जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं, बहन भाई हैं, वो उनसे गुजारिश यही है कि आप खुद अपने मोबाइल फ़ोन से या लैपटॉप से जो है चेक कर सकते हैं यूके वेबसाइट जो है, तो वहाँ से जाके आप स्पॉन्सरशिप जॉब जो है वो ढूंढ भी सकते हैं। वो बहुत ज़्यादा इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, थोड़ा समझना पड़ता है इस टॉपिक को, तो इंशाल्लाह आप जो है वो इजीली फाइंड आउट कर सकेंगे। तो जेन्युइन और फेक का भी मैंने आपको बता दिया है इसी वीडियो में। अगर आप पे शो वाला जो है सैलरी शो वाला अगर आप ले रहे हैं स्पॉन्सर, तो वो मेरे ख्याल में हंड्रेड परसेंट जेन्युइन होगा। अगर नॉन सैलरी है कि वो आपको सैलरी नहीं बताएंगे, वो वीज़ा अगर आप ले रहे हैं वो थोड़ा आपको सस्ता भी मिलेगा, पैसे तो उसमें भी लगेंगे आपके, लेकिन वो ये होगा कि आपको सस्ता मिलेगा और यहाँ पे आप आके काम वो उस कंपनी में नहीं कर सकेंगे, आपको धक्के खाने पड़ेंगे और यूके की गवर्नमेंट के सामने भी आप उनकी नज़रों में रहोगे और अनलीगल रहोगे। तो इससे बेहतर यही होगा आपके लिए, बहन भाइयों के लिए, कि आप जो है सैलरी वाला लें, जो वो आपको सैलरी शो करेंगे कि बताएंगे कि इतनी सैलरी है और आपको इतने का वीज़ा मिलेगा। तो प्राइसेस वगैरह आपने तय करनी है, रेट फिक्स करना है, लेकिन सैलरी वाला जो Work permit होगा आपके पास, स्किल Work visa जो होगा, उसमें स्पॉन्सरशिप वगैरह जो ले, लेनी है आपने, वो सैलरी वाला होगा तो वो आपके लिए बेहतर होगा। मेरे ख्याल में हंड्रेड परसेंट वो वीज़ा जेन्युइन होगा जिसमें सैलरी शो होती है, क्योंकि आपने यहाँ पे आके उसी कंपनी में फिर काम भी करना है। तो अगर आप काम करेंगे तो सब कुछ जो है वो ठीक होगा, आपका वीज़ा भी जेन्युइन होगा। तो ये स्पॉन्सर लेने का ये तरीका होता है। <clears throat> अगर आप एजेंट के पास हैं तो एजेंट जो है वो आपको जो कंपनी का वीज़ा दे रहा होता है, तो अगर आपने जेन्युइन वीज़ा लेना है, सैलरी शो वाला, पैसे जिसमें शो होते हैं कि आप इतने पैसे कमा सकते हैं, तो वो ये होगा कि आप ये वाला हाँ करेंगे कि ये वाला लेना है, तो वो कंपनी को डायरेक्ट कॉल करते हैं कि हाँ जी हमारे पास फ़लाँ बंदा आया है और ये जो है ये इस तरह का वीज़ा लेना चाह रहा है, तो कंपनी कहती है कि हाँ जी बिल्कुल ज़रूर। तो उनका ये होता है कि उनको ये पे करते हैं, ठीक है, आपसे पैसे ये लेते हैं, अपनी फ़ीसें वगैरह भी, और रेट जो है इनका ये एक्स्ट्रा होता है, क्योंकि एक साइड पे ये जो है कंपनी है और सेंटर में जो है solicitor है और आगे आप हैं, तो आपने इनको पैसे देने हैं और इन्होंने आगे कंपनी को देने हैं। तो कंपनी ने स्पॉन्सरशिप फ़ीस होती है और उनके अलावा इनका इतना ख़र्चा नहीं होता। तो इसकी जो जेन्युइन फ़ीस है ये बहुत ज़्यादा कम है, ये हज़ारों की तादाद में नहीं है, ये बहुत कम फ़ीस है। तो अगर आप तो ख़ुद करेंगे तो आपके लिए तो मैंने आपको बताया कि ज़िंदगी आपकी संवर सकती है। तो अगर आप एजेंट वगैरह लेते हैं, solicitor लेते हैं, तो वो आपको ये होगा कि आपने उनकी फ़ीस भी पे करनी है और इसमें उनके भी पैसे होते हैं, ये आपने याद रखनी है बात। तो अगर आप लेना चाह रहे हैं वीज़ा, अगर एजेंट के पास जाना चाह रहे हैं तो वो भी आप ठीक हैं, जा सकते हैं, लेकिन ये है कि आपने वीज़ा जो है वो जेन्युइन लेना है। तो इसमें यह भी होता है टैक्स वगैरह भी पे करने होते हैं, तो अगर आपने टैक्स वगैरह सही से पे करने हैं, किए हैं, तो आपको आपका वीज़ा जो है नेक्स्ट साल जो होगा, अगला साल, उसमें भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपका वीज़ा रिन्यू हो जाएगा। अगर आप टैक्स वगैरह नहीं पे करेंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम है, आपका वीज़ा रिन्यू नहीं होगा, ये बात आपने याद रखनी है। जो और दूसरा ऑप्शन भी मैंने आपको बताया, जो ऑन पेपर वीज़ा है, जो आपका अगर आप जा रहे हैं फैमिली के साथ, आपका स्पाउस जो है वो घर में है, अगर आपकी वाइफ है वो घर में है, तो आप बाहर जाके काम कर रहे हैं तो वो ठीक है, वो भी आपके लिए जेन्युइन होगा। और अगर आपका जो वीज़ा होगा स्पॉन्सर आप खुद होंगे, आप जाके बाहर काम करेंगे तो वो आपके लिए नहीं ठीक, वो जो है वीज़ा आपका जेन्युइन नहीं होगा, आप कभी भी जो है प्रॉब्लम में आ सकेंगे। और ये भी मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे रिश्वत वगैरह बिल्कुल भी नहीं चलती कि आप सोचेंगे जी हम पैसे दे के ये वो काम करवा लेते हैं, हम लेटर वगैरह बनवा लेंगे, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं होगा। ये बातें बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल है यूके की, जो गवर्नमेंट है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है।
तो जितने भी बहन भाई आ रहे हैं, कोशिश ये करें कि जेन्युइन वीज़ा लेके आएँ। आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है ये। आपने समझनी है कि ये कैसे गेम है, तो आपने ये वीज़ा हासिल कैसे करना है। तो बहुत इजी है, मुश्किल नहीं है। अगर आपको समझ नहीं आती तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगा सून एज़ पॉसिबल। तो उसके बाद जितने भी बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, गुजारिश उनसे यही है कि आपने वीडियो लाइक करनी है, चैनल सब्सक्राइब करना है, उससे मुझे भी मोटिवेशन मिलती है और आपको भी आने वाली नई वीडियोस जो है वो मिलेंगी ऑन द टाइम। तो आपको पता चलेगा कि यूके वीज़ा के हवाले से कौन सी अपडेट आई है, कौन सी न्यूज़ आई है। आप लोग बहुत ज़्यादा वीडियो वगैरह देखते हैं, गाने वगैरह सुनते हैं, तो उसमें अगर आप इस पर भी पाँच मिनट दे देंगे तो आपके लिए ये फ़ायदेमंद होगी कि आपको पता चल जाएगा कि ये क्या न्यूज़ थी। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा और भी काम के हवाले से जो अपडेट आई हैं, ताकि आपको पता चले और आप इजीली अपना काम वीज़ा का जो है वो अप्लाई करें और धोखा फ्रॉड से बच सकें।